Welcome to study channel, मेरा नाम है मोहम्मद Qaiser. बात करेंगे PET 2023 एग्ज़ाम से संबंधित कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट्स की, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक ज़रूरी सूचना। बात करेंगे UPSSSSC PET 2023 की इस बेस्ट बुक के बारे में जो चक्षु प्रकाशन ने निकाल दी है। देख सकते हैं दोस्तों कि PET 2023 की संपूर्ण गाइड आ गई है। इस बुक की सहायता से आप अपना पूरा सिलेबस पेट का पढ़ सकते हैं। बिल्कुल लेटेस्ट सिलेबस पर ये आधारित है। एक एक टॉपिक आपको यहाँ पर दिख जाएगा जो भी UPSSSC ने अपने सिलेबस में दिया है। UPSSSC PET की संपूर्ण गाइड बुक के साथ चक्षु प्रकाशन ने पेट के लिए प्रैक्टिस सेट भी लॉन्च कर दिया है। यदि आपको ये किताबें लेनी है ऑनलाइन तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, और यदि आपको ये किताबें ऑफलाइन लेनी है तो ये इजीली मार्केट्स में अवेलेबल हो जाती हैं। तो दोस्तों इस समय PET 2023 के लिए आवेदन हो रहे हैं। फॉर्म भरने की लास्ट डेट है 30 अगस्त 2023। अभी भी बहुत सारे ऐसे छात्र हैं जिन्होंने फॉर्म नहीं भरा है। मोस्ट ऑफ the student ने अभी तक फॉर्म नहीं भरा है। 10 दिन हो चुके हैं आवेदन शुरू हुए और अब धीरे-धीरे आवेदन में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। बहुत सारे ऐसे छात्र हैं जो लास्ट समय का इंतज़ार करते हैं, लास्ट में फॉर्म भरते हैं। बहुत लोग सोचते हैं फॉर्म भरें ना भरें, भरें ना भरें, लेकिन लास्ट में जाकर फॉर्म ज़रूर भरते हैं। तो मेरा सभी से रिक्वेस्ट है, यदि आपको फॉर्म भरना है, यदि आपने डिसाइड कर लिया है आप पेट का एग्ज़ाम इस बार देने वाले हैं, तो फॉर्म जल्द से जल्द भर लें। अगले एक सप्ताह के भीतर भीतर आप अपना फॉर्म भर लें, क्योंकि इस बार बहुत बड़ी संख्या में छात्र फॉर्म भरने वाले हैं और लास्ट समय में वेबसाइट नहीं चलेगी। आप ये लिख कर ले लीजिए। 25 अगस्त के बाद वेबसाइट में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी। लास्ट के 2-3 दिन तो वेबसाइट चलनी ही नहीं है। रात में कुछ चल गया तो चल गया, नहीं तो बहुत ज़्यादा समस्या आएगी। जिसके पास बहुत अच्छा स्पीड होगा, बहुत अच्छा लैपटॉप कंप्यूटर होगा, वही फॉर्म भर पाएंगे लास्ट समय में। बहुत लोगों का रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाएगा, रजिस्ट्रेशन होगा तो बाद में समस्या आएगी। सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी फ़ी पेमेंट में। जो मैं बातें बता रहा हूँ ये बिल्कुल फैक्ट है, हर बार होता है, इस बार कुछ ज़्यादा ही होगा। तो इस वजह से पहले से आप सचेत रहिए। फ़ी पेमेंट करेंगे, वेबसाइट नहीं खुलेगी, पैसा कट जाएगा लेकिन फॉर्म में शो नहीं होगा। फिर आपके पास समय नहीं होगा कि आप इंतज़ार करें, क्योंकि कभी-कभी होता क्या है कि फ़ी अपडेट होने में टाइम लगती है, कभी-कभी आपका पैसा वापस अकाउंट में आ जाता है। तो जब समय रहेगा तब तो आप सोच पाएंगे, समझ पाएंगे, फ़ी वापस आएगा, दोबारा पेमेंट करेंगे, लास्ट में अफरा तफरी मच जाएगी। और इस वजह से आप अगले एक सप्ताह के भीतर भीतर, अगला एक सप्ताह तो मैं काफ़ी ज़्यादा बोल रहा हूँ, आप चाहें तो अगले एक दिन दो दिन में ही फॉर्म भर सकते हैं। फॉर्म कैसे भरना है पूरा डिटेल में मैंने वीडियो बनाया हुआ है, स्टेप बाय स्टेप शुरू से लेकर लास्ट तक सारी चीज़ें मैंने बताई हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पिन कमेंट में लिंक है, क्लिक करके देख लीजिए, फॉर्म भर लीजिए।
और यदि आपको सारी चीज़ें जाननी है, फ़ोटो साइन कैसे बनाना है, कैसे अपलोड करना है, फ़ी पेमेंट कैसे करना है, कहाँ पर गलती नहीं करनी है, कहाँ पर गलती हो सकती है, सब पर मैंने वीडियोस बनाए हुए हैं। UPSSSC का आप हमारा प्लेलिस्ट जाकर देख लीजिए, इसी चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए और UPSSSC को ढूंढिए, वहाँ पर आपको सभी वीडियोज़ मिल जाएंगे। पेट दोस्तों एक बहुत ही महत्वपूर्ण परीक्षा है UPSSSC का। इसके बिना आप कोई भी भर्ती जो समूह ग की है आप आवेदन नहीं कर सकते। UPSSSC की भर्तियों में आप आवेदन तक नहीं कर पाएंगे यदि आपने पेट की परीक्षा नहीं दी है, तो ये ज़रूरी है। और 2024 में जो भी भर्तियां आएंगी UPSSSC के द्वारा, उसमें ये एग्ज़ाम आपका कंपलसरी होगा। क्योंकि अभी PET 2022 वाला सर्टिफिकेट वैलिड है, ये वैलिड रहेगा 24 जनवरी 2024 तक। उससे पहले PET 2023 का रिजल्ट आ जाएगा, तो उसके बाद फिर PET 2023 वाला सर्टिफिकेट पूरे साल 2024 में चलेगा। बहुत सारी भर्तियां प्रस्तावित हैं, जिसमें VDO की एक नई भर्ती है, लेखपाल की भर्ती है, लोअर की भर्ती का इंतज़ार काफ़ी समय से हो रहा है। इस वजह से आपको पहले से सचेत रहना है। फॉर्म कौन भर सकता है? तो कोई भी छात्र जो 10वीं पास हो और 18 साल इसकी उम्र हो गई हो, आयु हो गई हो, वो फॉर्म भर सकता है। फॉर्म भरने की फ़ी भी काफ़ी कम होती है पेट की, तो देख सकते हैं ये है फ़ीस। बाकी जब आप पेट का एग्ज़ाम दे लेंगे, उसके बाद जब भर्तियाँ आएंगी तो तो आप उस भर्ती के लिए भी एलिजिबल होने चाहिए। उस भर्ती की क्या योग्यता है वो भी आपके पास होना चाहिए। एग्ज़ाम कब तक हो सकता है PET 2023 का? तो बिल्कुल दोस्तों ऑथेंटिक सोर्स से जानकारी निकल कर आई है कि अक्टूबर लास्ट में आपकी परीक्षा होने जा रही है। बहुत लेट हुआ तो नवंबर की शुरुआत में आपका एग्जाम हो जाएगा और पूरी कोशिश है UPSSSC की कि दिसंबर लास्ट तक, नहीं तो जनवरी के बिल्कुल शुरुआत में आपका रिजल्ट जारी कर दें। 24 जनवरी से पहले पहले तो रिजल्ट आपका आना ही आना है, क्योंकि तभी तक PET 2022 का सर्टिफिकेट वैलिड है। तो बहुत जल्दी चीज़ें होंगी और इसी वजह से कोशिश है UPSSSC की कि अक्टूबर लास्ट में एग्ज़ाम करा लें, क्योंकि कम से कम एक डेढ़ महीने तो सिर्फ OMR की स्कैनिंग में समय लग जाता है। तो यदि दिसंबर लास्ट तक या जनवरी तक रिजल्ट देना है तो एग्ज़ाम को जल्दी कराना ही पड़ेगा। पिछली बार 38 लाख छात्रों ने फॉर्म भरा था, इस बार 40 लाख का आंकड़ा भी पार हो सकता है। और एक लास्ट जानकारी यहाँ से मैं देकर जाना चाहूँगा कि पिछली बार लास्ट डेट नहीं बढ़ा था, उससे पहले भी बहुत सारे छात्र फॉर्म नहीं भर पाए थे। 2021 से ही पेट का एग्ज़ाम हो रहा है। UPSSSC के पास अभी बहुत काम है, वो इसी पेट में नहीं उलझे रहे कि बार बार लास्ट डेट बढ़ाते रहे। पिछली बार भी बहुत सारे छात्रों ने फॉर्म भी नहीं भर पाए, कोर्ट तक गए थे बच्चे, उसके बावजूद लास्ट डेट नहीं बढ़ा था। तो इस बार भी लास्ट डेट नहीं बढ़ेगा, तो समय रहते फॉर्म भर लें। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो को आपने लास्ट तक देखा। Thanks for watching.